हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मुकेश और आप देख रहे हैं technical Sokil. फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों को पता है कि यार सर्दियां आ चुकी है और ऐसे में एक Instant Water Heater तो बनाना बनता है। तो इस वीडियो के अंदर मैं एक ऐसा Instant Water Heater बनाने वाला हूं जो कि बिल्कुल इजीली सौ रुपये में बनके तैयार हो जाएगा और इससे निकलेगा फ्रेंड्स बिल्कुल गर्मा गर्म पानी। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाला है और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब से जरूर कर ले। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के स्टार्ट करते हैं ये वीडियो।
तो फ्रेंड्स, इसको बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक खाली डिब्बा ले लिया है कलर का, जो कि आधा लीटर का है और बिल्कुल आसानी से ये हमारे वेस्टेज में मिल जाता है घर के अंदर। अब यहाँ पर मैंने तेरह तेरह सेंटीमीटर के दो पाइप ले लिए हैं जो कि cpvc के है और फ्रेंड्स ये पौन इंच के पाइप है। और देखिए यहाँ पर मैंने एक तीन सेंटीमीटर का अलग से पाइप लिया है और एक लिया है elbow. अब इस elbow के अंदर तीन सेंटीमीटर वाले पाइप और जो एक तेरह सेंटीमीटर वाला पाइप है, दोनों पाइपों के अंदर से उसको हम इस तरीके से लगा देंगे। फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो चीज़ हम बनाने जा रहे हैं इससे बिजली की बचत भी होगी, क्योंकि फ्रेंड्स यार ये टोटल 140 वाट का Instant Water Heater बनने वाला है। साथ ही फ्रेंड्स ये 100% वर्किंग है, 100% सेफ है और बिल्कुल सस्ते में सौ रुपये में बनके ही तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने पीवीसी सॉल्वेंट के द्वारा इसको अच्छे से चिपका लिया है, जो कि बीस रुपये की आई थी। और देखिए यहाँ पर हम इस तरीके से ये जो डिब्बे का ढक्कन है उसके अंदर होल कर लेंगे पौन इंच का और इसी तरह का एक होल करेंगे हम डिब्बे के नीचे की साइड में। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर हमने इस तरीके से ये होल कर लिया है। और अब देखिए पाइप का ये वाला जो मुंह है इसको हम इस डिब्बे के ढक्कन के इस होल पर फिक्स कर देंगे पीवीसी सॉल्वेंट के द्वारा। बाद में फ्रेंड्स यहाँ पर हम एम सील भी लगाएंगे, फिलहाल हम यहाँ पर पीवीसी सॉल्वेंट के द्वारा इसको फिक्स कर देते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हम सबसे मेन चीज़ लेते हैं, यहाँ पर लेंगे हम चार पैंतीस वाट के एलिमेंट। ये soldering iron के एलिमेंट है और बिल्कुल आसानी से आपको मार्केट के अंदर मिल जाएंगे इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट शॉप से। और एक यहाँ पर मेरे पड़ा है तेरह रुपये का, तो टोटल हो गए फ्रेंड्स ये बावन रुपये के। अब देखिए हम इन चारों को इस तरीके से खोल लेंगे और ये जो बॉक्स है, ये जो डिब्बा है, इसके ऊपर हम इस तरीके से चारों तरफ लगाने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर फ्रेंड्स मैं इनको टेम्परेरी फेविक्विक के द्वारा चिपका लूँगा। अब देखिए यहाँ पर हम दो वायर लेंगे मजबूत, तो यहाँ पर मैंने कॉपर के वायर ले लिए हैं और जो ये चारों heating एलिमेंट है इनको हम ऊपर नीचे से इस तरीके से फिक्स कर देंगे, बांध देंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने heating elements को मजबूती के साथ में अच्छे से बांध दिया है, क्योंकि हमने फेविक्विक तो टेम्परेरी लगाई थी। और देखिए यहाँ पर ये जो पाइप और बचा हुआ था तेरह सेंटीमीटर वाला, इसको हम डिब्बे के नीचे वाले होल के अंदर इस तरीके से फिक्स कर देंगे, वही पीवीसी सॉल्वेंट के द्वारा। फ्रेंड्स यहाँ पर पीवीसी सॉल्वेंट बिल्कुल भी यहाँ पर पानी को लीकेज नहीं करने वाला। और फ्रेंड्स यहाँ पर हम बाद में एम सील का भी उपयोग करेंगे अभी। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आधे घंटे के अंदर पाइप फिक्स हो चुका है। और अब यहाँ पर जो एलिमेंट है चारों के चारों, इनमें से एक एलिमेंट को मैं यहाँ पर 220 वोल्ट एसी के द्वारा चेक करा रहा हूँ। देखिए फ्रेंड्स ये पाँच ही मिनट के अंदर बिल्कुल गर्म हो जाएगा और यहाँ पर बिल्कुल भी करंट आने की कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो आप ये मत समझना कि पानी के अंदर करंट आ जाएगा इस तरह की चीज़ बनाने से, क्योंकि यार फ्रेंड्स आप लोगों को भी पता है कि यार soldering iron को हम बार बार छूते रहते हैं कि यार ये गर्म हुआ या नहीं हुआ, तो उसके अंदर कोई करंट थोड़ी आता है। तो इसी प्रकार से इसके अंदर भी करंट नहीं आएगा। और वैसे भी फ्रेंड्स मैं इनको इस तरीके से लगा रहा हूँ कि पानी से संपर्क इनका दूर दूर तक नहीं होगा, तो ये हंड्रेड परसेंट सेफ है। तो यार फ्रेंड्स अगर आप लोगों ने अभी तक भी इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ यार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर हमने इस पाइप को एम सील के द्वारा भी अच्छे से फिक्स कर लिया है और आधे घंटे बाद में ये सूख भी चुका है। तो फ्रेंड्स आप ये मत समझना कि यार जितनी देर आप लोग वीडियो देख रहे हो उतनी देर में ये प्रोडक्ट बन जाता है। फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि यार पूरा पूरा दिन लग जाता है, कई बार तो दो दिन तक लग जाते हैं इस तरह के प्रोडक्ट बनाने में। तो आपने देखा फ्रेंड्स हमने किस तरीके से ढक्कन को भी फिक्स कर दिया है पीवीसी सॉल्वेंट लगा के, और डिब्बे के नीचे वाले पाइप पर भी हमने एम सील लगा दिया है और आधे घंटे बाद में देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ये फिक्स हो चुके हैं। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हम दो पाइप लेंगे पीवीसी पाइप जो कि चार इंच के है और इनकी जो लेंथ है वो मैंने 20-20 सेंटीमीटर ली है। तो ये वेस्टेज में बिल्कुल आसानी से मिल जाते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर डिब्बे को हम इस पाइप के अंदर इस तरीके से लगाना चाहते हैं, लेकिन जो पाइप है उसकी साइज़ थोड़ी सी कम है चौड़ाई के अंदर। तो यहाँ पर हम इसकी चौड़ाई बढ़ाने के लिए यहाँ पर ये जुगाड़ कर रहे हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो दोनों पाइपों को मिला के हमने इस तरह से जुगाड़ कर लिया है फ्रेंड्स और पाइप को चौड़ा कर लिया है। अब देखिए जो पाइप का दूसरा वाला टुकड़ा बचा हुआ था आधा, उससे हमने इस तरह से सीट बना ली है और एक सीट हमारे पास पहले से मौजूद थी। अब जो डिब्बे के चारों तरफ हमने एलिमेंट लगाए हैं इनको हम पैरेलल में कनेक्ट कर लेंगे फ्रेंड्स, देखिए इस तरीके से। तो पैरेलल में कनेक्ट करने के बाद में यहाँ पर सभी एलिमेंटों का जो वाटेज है वो हो जाएगा 140 वाट।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो डिब्बे के ऊपर ढक्कन है उसको हम और अच्छे से पीवीसी सॉल्वेंट के द्वारा फिक्स कर देंगे। तो ये पीवीसी सॉल्वेंट भी आधे घंटे के अंदर सूख गया है। अब देखिए इस डिब्बे को हम इस पाइप के अंदर यहाँ पर इस तरीके से फिक्स करने वाले हैं। अब देखिए यहाँ पर हमने एक ले लिया है रेड इंडिकेटर जो कि आठ रुपये का है और एक ले लिया है इलेक्ट्रिक स्विच जो कि पंद्रह रुपये का है। तो देखिए पाइप के इस हिस्से में हम इनको इस तरीके से फिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, अब तक आपको ये भी पता चल चुका होगा कि इस Instant Water Heater के जो वाटेज है वो है सिर्फ 140 वाट। तो ये कितनी कम बिजली खाएगा आप लोगों को अच्छे से अंदाज़ा हो चुका होगा। और इसकी मैं बहुत ही शानदार आपको टेस्टिंग भी कराने वाला हूँ, क्योंकि यार इसके अंदर से निकलेगा उबलता पानी। तो देखिए फ्रेंड्स किस तरह से उसकी टेस्टिंग होगी। फिलहाल हम यहाँ पर देखिए ये इंडिकेटर और स्विच बिल्कुल आसानी से लगा लिए हैं। और देखिए अब यहाँ पर ये जो डिब्बा है इसको भी हम इस पाइप के अंदर बिल्कुल आसानी से फिक्स कर देंगे। और देखिए यहाँ पर heating एलिमेंट भी पाइप से काफ़ी दूर रहेंगे। और वैसे पीवीसी पाइप की टेम्परेचर लिमिट भी बहुत अच्छी होती है, पिचानवे डिग्री से 100 डिग्री सेल्सियस तक। अब देखिए बीच बीच में हम कनेक्शन भी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने इंडिकेटर का एक वायर ले लिया है और एक वायर ले लिया है, जो सभी एलिमेंटों के दो वायर थे उनमें से एक वायर को। तो इन दोनों वायरों को हमने एक जगह कर लिया है और इनको हमने स्विच के एक पॉइंट के साथ में इस तरीके से लगा दिया है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हम डिब्बे को पाइप के दूसरे वाले पार्ट के साथ में भी अच्छे से फिक्स कर देंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर हम पाइपों को इस तरीके से इंस्टेंट ग्लू के द्वारा चिपका लेंगे और हमारा जो Instant Water Heater है देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से सेप बन गया है। अब देखिए Instant Water Heater को ऊपर नीचे से कवर करने के लिए जो पीवीसी सीटें हमने ली थी उनको हम इस तरीके से गोलाई में कट कर लेंगे इस instant geyser की नाप के द्वारा।
तो देखिए यहाँ पर हमने water heater को नीचे से कवर कर लिया है और अब देखिए ये जो दोनों पाइप है इनके भी हम इस तरीके से एम सील लगा देंगे ताकि हमारा जो Instant Water Heater है और भी ज़्यादा मजबूत हो जाए। तो आधे घंटे में हमारी एम सील सूख चुकी है। अब देखिए इसके अंदर हम power cord के लिए एक होल कर लेते हैं और एक होल करेंगे हम इसको दीवार में फिट करने के लिए। तो चाहे तो आप इस geyser को रख भी सकते हैं और चाहे तो दीवार पर लटका भी सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमने एक power cord ले लिया है और बहुत ही मजबूत यहाँ पर power cord ली है फ्रेंड्स, ठीक है। और देखिए इसके कनेक्शन हम इस तरीके से करेंगे। power cord के न्यूट्रल या फेस के वायर को हम स्विच का जो एक पॉइंट बचा हुआ है वहाँ पर फिक्स कर देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हमने फिक्स कर दिया है। अब देखिए power cord के अंदर एक अर्थ का वायर बचा हुआ है और एक बचा हुआ है फेस या न्यूट्रल का वायर। तो यहाँ पर फेस या न्यूट्रल के एक वायर के अंदर हम इस तरीके से फाइबर स्लीव डाल के इंडिकेटर के बचे हुए वायर के साथ में कनेक्ट कर लेंगे। साथ ही फ्रेंड्स जो बचा हुआ एक और वायर है हीटिंग एलिमेंटों का, तो उसके साथ में हम इसको कनेक्ट कर देंगे। तो तीनों वायर यहाँ पर कनेक्ट हो गए हैं। अब देखिए यहाँ पर जो अर्थ का वायर है इसको भी हम डिब्बे के ऊपर अच्छे से सोल्डरिंग कर देंगे, यानी डिब्बे की बॉडी के साथ में अर्थ का वायर सोल्डरिंग हो चुका है। अब यहाँ पर जिप टाई के द्वारा हम इस power cord को अच्छे से फिक्स कर देंगे। देखिए बाहर की तरफ बिल्कुल भी नहीं निकलेगी इस तरीके से जिप टाई लगाने के बाद में। चाहे तो आप power cord को अंदर से भी गांठ बांध सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम खुले में ही थोड़ा सा टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको पावर के अंदर लगा दिया है Instant Water Heater को, और देखिए इसके अंदर धुआं निकलेगी इस तरीके से। ये धुआं फ्रेंड्स इसलिए निकल रही है क्योंकि हमने जो हीटिंग एलिमेंट है उनको फेविक्विक के द्वारा चिपकाया है। और फ्रेंड्स आप लोगों को पता है कि जैसे ही फेविक्विक गर्म होगी तो इस तरीके से धुआं उसके अंदर उठना स्टार्ट हो जाती है और लोहे के डिब्बे के अंदर किसी भी तरह का कोई भी करंट यहाँ पर नहीं आएगा फ्रेंड्स, क्योंकि यार हम soldering iron को भी हाथ से टच करके चेक करते हैं और फ्रेंड्स उसके अंदर भी यही हीटिंग एलिमेंट मौजूद होता है। तो फ्रेंड्स यार ये हीटिंग एलिमेंट इस लोहे के डिब्बे को इतना गर्म कर देंगे कि यार इसके अंदर से उबलता हुआ पानी आएगा। तो देखिए इसको हमने ऊपर से भी कवर कर दिया है। इस तरफ से इसके अंदर ठंडा पानी जाएगा और इस तरफ से इसके अंदर से गर्म पानी बाहर निकलेगा। और अब बारी है फ्रेंड्स इसकी शानदार टेस्टिंग की। तो देखिए फ्रेंड्स इसको हम इस तरीके से दीवार पे टांग लेंगे जहाँ पर हमारा पानी का नल है वहाँ पर, देखिए इस तरीके से, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मैं इसको पावर के अंदर लगा देता हूँ 220 वोल्ट एसी के अंदर, और अभी हम water heater के स्विच को ऑन नहीं करेंगे। अब फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो टोटी लगी हुई है इसके अंदर से हमें पानी लेना है। तो यहाँ पर हम इसके अंदर पाइप लगा देंगे इस तरीके से। और पाइप का दूसरा सिरा हम लगाएंगे water heater के इस पाइप के अंदर, जहाँ पर इनपुट के लिए हमने ये पाइप रखा है, यानी पानी अंदर की तरफ जाएगा, ठीक है। अब देखिए water heater के स्विच को ऑन करने से पहले यहाँ पर हम water heater के अंदर एक बार पानी ज़रूर भरेंगे इस तरीके से। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स water heater के अंदर से पानी आ चुका है। और देखिए पानी को गर्म करने से पहले फ्रेंड्स यहाँ पर हम टेम्परेचर देख लेते हैं। तो अभी जो फिलहाल टेम्परेचर आ रहा है वो है चौबीस डिग्री सेल्सियस के लगभग। और अब फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, एक बार इस टोटी को बंद कर देंगे ताकि यहाँ पर पानी निकलना बंद हो जाए। और अब करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर इस स्विच को ऑन। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमने ऑन कर दिया है और दो ही मिनट के अंदर इसके अंदर पानी गर्म हो जाएगा, क्योंकि फ्रेंड्स आप लोगों को पता है कि जो हमारा soldering iron है वो तुरंत दो मिनट के अंदर गर्म हो जाता है। लेकिन इसके अंदर लगे हुए हैं फ्रेंड्स चार heating एलिमेंट। तो दो मिनट हमारी हो चुकी है और अब देखिए यहाँ पर मैं पानी को चालू करता हूँ और अब आप देखना फ्रेंड्स इसके अंदर किस तरीके से पानी हीट होके बाहर आ रहा है। आप टेम्परेचर देख सकते हैं। अभी मैंने पानी को थोड़ा सा कम खोला है, अभी मैं आपको और तेज़ खोल के बताऊंगा फ्रेंड्स। तो तुरंत पानी गर्म हो रहा है और तुरंत ही बाहर निकल रहा है। यह है हमारा Instant Water Heater. तो देख सकते हैं फ्रेंड्स किस तरीके से टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है पानी का, क्योंकि इसके अंदर लगे हुए heating एलिमेंट भी और ज़्यादा गर्म होते जा रहे हैं। और देखिए किस तरीके से गर्मा गर्म पानी यहाँ पर बाहर निकल रहा है और आपको धुआं भी दिखाई दे रही होगी फ्रेंड्स। तो पानी का टेम्परेचर फ्रेंड्स यहाँ पर बढ़ता जा रहा है और जितना तेज़ आप यहाँ पर पानी खोल के रखोगे उसी हिसाब से आपको पानी गर्म होके मिलेगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल यहाँ पर अड़तालीस उनचास डिग्री सेल्सियस हो गया है पानी और आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से हमारा पानी हीट होके बाहर निकल रहा है। तो फ्रेंड्स पानी इतना हीट होके बाहर निकल रहा है बावन डिग्री सेल्सियस के लगभग, तो इससे तो हम नहा भी नहीं सकते। अगर आपको नहाने योग्य पानी चाहिए तो आप यहाँ पर पानी और भी ज़्यादा खोल के रख सकते हैं।
उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको ये Instant Water Heater बहुत पसंद आया होगा। तो प्लीज़ यार इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में भी जरूर से शेयर कीजिएगा, हो सकता है वो भी इस तरह के वीडियो का तलाश कर रहे हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. धन्यवाद दोस्तों।